दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो कंक्रीट का बैंड हम प्रोवाइड करते हैं ब्रिक वर्क में। जब मैंने ब्रिक वर्क की चेकलिस्ट की वीडियो डाली थी, जिन लोगों ने नहीं देखी है वो देखो, तो उसी दौरान काफ़ी कमेंट्स आए थे कि सर ये बीच में ब्रिक वर्क तो ठीक है, लेकिन जो बीच में बैंड प्रोवाइड किया कंक्रीट दिख रहा है ये क्या है, क्यों प्रोवाइड करते हैं। तो आज उसी पे हमारा वीडियो होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये प्रोवाइड करना भी चाहिए। जो लोग घर की construction कर रहे हैं वो ये वीडियो कंप्लीट देखना और साइट इंजीनियर ज़रूर देखना, क्योंकि मैं इसकी इंपॉर्टेंस बताने वाला हूँ। दो रीज़न होते हैं इसके मोस्टली प्रोवाइड करने के। देखो होता क्या है, ऐसे तो हम जो हमारी नौ इंच की दीवार रहती है उसमें हम लिंटल प्रोवाइड करते हैं, लेकिन जो हमारी पाँच इंच की या छः इंच की दीवार रहती है उसमें मैंने मोस्टली देखा है वो डायरेक्ट राइज कर देते हैं, कुछ भी उसमें प्रोवाइड नहीं करते लिंटल विंटल। तो यही चीज़ है आपको ये प्रोवाइड करनी है। और इसमें काफ़ी लोगों को कन्फ्यूज़न भी हो रहा था कि सर ये डीपीसी यही चीज़ है या कोपिंग यही चीज़ है या जो हम कंक्रीट का बैंड बोल रहे हैं ये तीनों एक चीज़ है? नहीं, ऐसा नहीं है। डीपीसी अलग चीज़ है, उसमें मैं वीडियो बना चुका हूँ। डीपीसी हम प्लिंथ के ऊपर करते हैं, कोपिंग हम कहाँ करते हैं? कुछ लोग बोलते हैं इसको भी कोपिंग, लेकिन कोपिंग क्या है? कोपिंग हम वहाँ प्रोवाइड करते हैं जो एक्सपोज्ड एरिया होता है हमारा, जो हमारी बाउंड्री वाल है या कोई भी बिल्डिंग का एक्सपोज एरिया कि पानी उसमें लगेगा वो ख़राब होगा स्ट्रक्चर, तो उसके लिए हम ऊपर में कंक्रीट का ऐसा ही सेम बैंड प्रोवाइड कर देते हैं, लेकिन उसे हम कोपिंग बोलते हैं। ये Concrete Band है, ये अलग चीज़ है, ये किस लिए प्रोवाइड करते हैं? अब इसको लिंटल Concrete Band बोल सकते हो, ये एज ए लिंटल ही वर्क करता है। ये हम प्रोवाइड करते हैं यहाँ हमारी पार्टीशन वॉल रहती है उस पर हम मोस्टली ये प्रोवाइड करते हैं। मतलब अगर पाँच इंच की दीवार है या छः इंच की दीवार है या दस इंच छोटी वॉल छोटी दीवारें हैं तो उसमें हम इसको प्रोवाइड करते हैं। इसका वर्क क्या रहता है, देखो होता क्या है, जब कभी अर्थक्वेक आएगा तो अर्थक्वेक आने से क्या होगा कि जो स्ट्रक्चर की मूवमेंट होगी तो उससे क्या है क्रैक्स आ सकते हैं। अगर दीवार होगी, मतलब आप लगा लो आपके घर की हाइट है तीन से चार मीटर उसकी हाइट है, तो अगर डायरेक्ट आपने बिना Concrete Band प्रोवाइड किए या लिंटल प्रोवाइड किए बना दी तो उसमें क्रैक्स आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। मेन रीज़न ये भी रहता है। आगे मैं इसका ये भी बताऊंगा कि आपको उसमें ग्रेड कौन सा यूज़ करना है और सरिया क्या यूज़ करना है, वो मैं आगे बताता हूँ। पहला रीज़न ये हो गया। दूसरा रीज़न यही हो गया, अर्थक्वेक के साथ ही जुड़ा है, या ऐसे बोल सकते हैं, दो रीज़न से हम इसको बोलेंगे। अर्थक्वेक के दौरान क्रैक्स आएंगे तो वो ऊपर बढ़ जाएंगे और सेटलमेंट के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं घर में या बिल्डिंग में। तो जैसे ही सेटलमेंट हुई नीचे तो इसमें क्रैक क्रिएट हो जाएगा। तो क्रैक अगर पूरी दीवार में पड़ जाएगा वो काफ़ी ज़्यादा डिफेक्टिव हो सकता है घर के स्ट्रक्चर के लिए। तो इसलिए हमने एक मीटर या पंद्रह सौ पे हम क्या करते हैं, Concrete Band प्रोवाइड करते देते हैं। जैसे आप सामने दीवार देख रहे हो, ये अभी एक्सटेंड होगी तो ये पंद्रह सौ इसकी हाइट है, तो इसमें हमने Concrete Band प्रोवाइड कर दिया। तो होगा क्या, जब नीचे कोई क्रैक आएगा तो क्रैक वो ऊपर नहीं बढ़ पाएगा, मतलब छोटा क्रैक बढ़ता बढ़ता बढ़ जाएगा अगर उसमें Concrete Band नहीं होगा तो। लेकिन इसमें क्या होगा, ये क्रैक रुक जाएगा और ऊपर का क्रैक आने के चांसेस कम हो जाएंगे। जैसे मेरी एक वीडियो थी जिसमें मैंने बताया था कि मोस्टली क्रैक जो तीन एम mm से छोटा होता है या छः एम mm से छोटा, वो ठीक है, एक्सेप्टेबल है, लेकिन उससे अगर बड़ा हो जाएगा दस बीस एम mm का, वो स्ट्रक्चर को काफ़ी नुकसान कर सकता है। अगर लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर था उसमें काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हो सकता है। तो आपको मतलब जो छोटी दीवार रहेगी आपकी, जैसे आप सामने देख रहे हो, तो आपको इसमें Concrete Band प्रोवाइड करना ही करना है, मस्ट प्रोवाइड करना है। नौ इंच की दीवार पे तो हमारा लिंटल बीम आ जाएगा, तो उसमें वो कवर अप हो जाएगा, क्योंकि हमारा जो रहता है चौबीस सौ पे या इक्कीस सौ एम एम पे हम लिंटल प्रोवाइड करते हैं। लेकिन हमारी जो पार्टीशन वॉल है तो उसमें आपको क्या करना है, हर पंद्रह सौ एम एम के बाद आपको कंक्रीट का एक बैंड प्रोवाइड कर देना है। इससे क्या होगा, वो प्रोटेक्शन रहेगी वॉल में क्रैक्स के भी लिए भी, और ऐसे भी जब अर्थक्वेक वगैरह आएगा तो उसमें भी वो सेफ्टी बनी रहेगी। अभी हम बात में करते हैं आपकी इसकी हाइट, डेप्थ और विड्थ क्या रखेंगे। तो इसकी हाइट जो आपको डेप्थ रखनी है वो चार इंच से छः इंच या पाँच, मतलब चार से पाँच इंच आपको रखो, ज़्यादा कोई डेप्थ रखने की ज़रूरत नहीं है। और विड्थ आपकी रहेगी जितनी आपकी दीवार होगी, पाँच इंच की है या आपकी छः इंच की है, जितने की दीवार होगी उतनी आपकी इसकी विड्थ और डेप्थ रहेगी। अभी हम बात करते हैं इसमें आपको जो स्टील यूज़ करना है वो आपको आठ एम एम या दस एम एम के दो रॉड प्रोवाइड करने हैं। स्टीरअप तो हम इसमें प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो इसलिए आपको यू पर इसमें प्रोवाइड कर देने होते हैं। तो आई होप आपको आइडिया लग गया होगा कि डीपीसी कॉपिंग और इसमें जो कंक्रीट का बैंड है इसमें क्या डिफरेंस है। और मोस्टली दो पॉइंट जो मैंने बताए, क्रैक से बचने के लिए और अर्थक्वेक से बचने के लिए हमें Concrete Band प्रोवाइड करना ही करना है पाँच इंच की या छः इंच की दीवार में। तो ये था आज का छोटा सा वीडियो आपके लिए। तो काफ़ी कल काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए आने लिए हैं, तो उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग और प्रैक्टिकल वीडियोस आपको हमारे channel civil site visit dot com पे ही मिलेंगे। Thank you.